हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। उम्मीद है आप लोगों की जो तैयारी है सीजी के आने वाले एग्ज़ामों के लिए वो बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी और आशा करता हूँ मेरे इन वीडियो से आपको निश्चित तौर पर से बहुत लाभ होने वाला है। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे Chhattisgarh economic survey CG economic survey 2018-19 का जो पार्ट चल रहा था उसी को कंटिन्यू करेंगे। उसमें हम लोग आज मुख्य रूप से उद्योग और विद्युत से संबंधित जो तथ्य हैं उनका अध्ययन करेंगे। तो आप पूरा वीडियो देखिए और अपना नोट्स मेरे साथ साथ बनाते चलिए और निश्चित तौर पे इससे आपको फ़ायदा होगा। तो चलिए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो इसमें देखते हैं हम लोग पिछला जो वीडियो में जो खनिज पढ़े थे उसी में दो पॉइंट और था, जो चूना पत्थर का जो उत्पादन हुआ है वो हुआ है एक करोड़ अट्ठारह लाख तेरह हजार सात सौ तिरपन हजार टन का, और डोलोमाइट का जो उत्पादन हुआ है वो है इकतीस लाख बीस हजार छब्बीस हजार टन का। और वित्तीय वर्ष 2017-18 में मुख्य खनिज से जो आय हुई है वो चार हजार चौदह दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए का आय हुआ है, और गौण खनिज से जो आय हुआ है वो दो सौ तेरह दशमलव आठ नौ करोड़ रुपए का आय हुआ है। ठीक है, मुख्य खनिजों की रॉयल्टी दर अगर देखें तो ये भी क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, तो उसके ध्यान में रखिएगा। सबसे ज़्यादा जो रॉयल्टी प्राप्त होती है वो आयरन ओर से प्राप्त होती है, लौह अयस्क से प्राप्त होती है। उसके बाद जो है कोयला से आता है एक सौ पैंतालीस रुपये, आयरन ओर से आता है चार सौ पचास रुपये, बॉक्साइट से आता है एक सौ चालीस रुपये और डोलोमाइट से आता है पचहत्तर रुपये। ये जो राशि है प्रति टन में है। उसके बाद देखते हैं आज का मुख्य टॉपिक उद्योग। तो छत्तीसगढ़ में उद्योगों की संख्या बहुत अच्छे से है और यहाँ पर खनिज भी प्रचुर मात्रा में होती है, तो उद्योग भी प्रचुर मात्रा में है। तो चलिए इसका देखते हैं कि क्या स्थिति है 2017-18 की सर्वे के अकॉर्डिंग। तो पहले देखें इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग पार्क जो अटल नगर जिला रायपुर में अड़तालीस दशमलव पाँच छः हेक्टेयर भूमि पर स्थापना की जा रही है और इस परियोजना की कुल लागत एक सौ तीन दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए है। औद्योगिक पुरस्कार योजना। औद्योगिक पुरस्कार योजना छत्तीसगढ़ में चार श्रेणियों में दी जाती है। पहला है सूक्ष्म व लघु उद्योग समग्र मूल्यांकन, दूसरा है एस टी एस सी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति वर्ग द्वारा स्थापित सूक्ष्म व लघु उद्योग, तीसरा है निर्यातक सूक्ष्म व लघु उद्योग और चौथा है महिला उद्यमी द्वारा स्थापित उद्योग। इसमें जो प्रथम पुरस्कार दिया जाता है वो एक लाख रुपए का, द्वितीय पुरस्कार जो दिया जाता है इक्यावन हजार रुपये का और तृतीय पुरस्कार जो दिया जाता है इकतीस हजार रुपए का। और जिला स्तर पर देखें तो जिला स्तर में जो है सर्वश्रेष्ठ उद्यमी को सर्वश्रेष्ठ उद्यमी को पच्चीस हज़ार प्लस प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। ठीक, औद्योगिक नीति 2014-2019 के अंतर्गत स्टार्टअप योजना छत्तीसगढ़, इसमें जो स्थायी पूंजी निवेश अनुदान दो उद्योग स्थापित करने के लिए जो अनुदान छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो दिया जा रहा है उसका वर्णन है। तो इसमें देखें, पहला सूक्ष्म एवं लघु उद्योग, सूक्ष्म एवं लघु उद्योग में 35% अनुदान दिया जाएगा और राशि में देखें तो 60 लाख रुपए तक की राशि इसमें दी जाएगी। मतलब जो लागत है उसका या तो 35% और लागत अगर ज़्यादा है तो अधिकतम राशि जो है 60 लाख रुपए तक दी जाएगी। मध्यम उद्योग में देखें तो मध्यम उद्योग में भी 35% या राशि में 70 लाख रुपए तक की राशि दी जाएगी। वैसे ही देखें वृहद उद्योगों में तो वृहद में भी 35% और राशि 110 लाख रुपए तक का अनुदान दिया जाएगा। और मेगा उद्योग में अगर देखें तो 40% और अधिकतम राशि जो है वो 350 लाख रुपए तक की राशि अनुदान के रूप में दी जाएगी। ठीक है, इसी में आगे देखते हैं स्टैंड अप योजना। स्टैंड अप योजना जो 5 अप्रैल 2016 को प्रारंभ हुई थी, इसकी पात्रता क्या है? तो ये अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिला उद्यमी ही इसके पात्र होंगे। और इस उद्योग हेतु जो ऋण दिया जाएगा वो दिया जाएगा 10 लाख से 1 करोड़ रुपए तक का ऋण दिया जाएगा एस टी, एस सी और महिला उद्यमियों के लिए। ठीक है, राज्य अब देखते हैं राज्य में जो रेल लाइनों का विकास हुआ है उसके उसकी स्थिति क्या है। तो ये ईस्ट रेल कॉरिडोर जो है, ईस्ट रेल कॉरिडोर खरसिया से प्रारंभ होकर धर्मजयगढ़ धर्मजयगढ़ को होते हुए कोरबा को जोड़ेगी। मतलब खरसिया से स्टार्ट होगी और धर्मजयगढ़ होते हुए ये कोरबा को जोड़ेगा। इसकी कुल लंबाई है 173 किलोमीटर। और इसमें देखें दूसरे नंबर पर जो तो है तो ये ईस्ट वेस्ट रेल कॉरिडोर का क्षेत्र ये गेवरा से पेंड्रा रोड को जोड़ेगी, गेवरा से पेंड्रा रोड को। ठीक है, इस कॉरिडोर की कुल लंबाई अगर देखें तो ये एक सौ इक्यावन किलोमीटर है। इसी प्रकार देखें तो ये दिल्ली दल्ली राजहरा और रावघाट रेल परियोजना, दल्ली राजहरा रावघाट लिंक परियोजना जो है, इस परियोजना की रेलवे लाइन की लंबाई पंचानवे किलोमीटर है और ये भानु प्रतापपुर को भी रेलवे लाइन से जोड़ देगी। इसी प्रकार चौथे नंबर पर है रावघाट जगदलपुर परियोजना। ये रावघाट जगदलपुर परियोजना की लंबाई 140 किलोमीटर है।
ठीक है, ये प्रमुख रेल जो परियोजनाएं थी उसका है। उसके बाद देखते हैं स्थापित विशिष्ट पार्क, औद्योगिक पार्क जो छत्तीसगढ़ में बहुत ही फेमस पार्क हैं, इसको देखते हैं। तो ये पहला है मेटल पार्क। मेटल पार्क कहाँ पर है? जिला रायपुर में। दूसरा इंजीनियरिंग पार्क, तो ये भिलाई में है, जिला दुर्ग में, भिलाई से लगे हथखोज में 122 हेक्टेयर भूमि पर जो है ये विकसित किया जा रहा है। इसी प्रकार देखिए फूड पार्क, तो फूड पार्क है जिला धमतरी के ग्राम बगौद में 68.68 हेक्टेयर भूमि पर ये निर्माणाधीन है। इसी प्रकार देखिए प्लास्टिक पार्क, तो प्लास्टिक पार्क कहाँ पे है? ये राजनांदगांव जिले के ग्राम खैरझिटी में 40 हेक्टेयर भूमि पर प्रस्तावित है। उसी प्रकार देखिए एल्यूमिनियम पार्क, तो ये कहाँ पर है? ये कोरबा में ग्राम दोंदरो में एक सौ बावन हेक्टेयर भूमि में प्रस्तावित है, कोरबा में। ठीक है, अब देखें स्थापित औद्योगिक क्षेत्र, तो इसमें पहला देखेंगे वृहद औद्योगिक क्षेत्र। तो वृहद औद्योगिक क्षेत्र किसको बोला जाता है? तो ये बोला जाता है 200 हेक्टेयर भूमि से अधिक जो क्षेत्र पर औद्योगिक क्षेत्र विकसित है उसको बोला जाता है वृहद औद्योगिक क्षेत्र। इसमें पहला है औद्योगिक क्षेत्र उरला, ये कहाँ पे है? ये रायपुर में है। दूसरा है औद्योगिक क्षेत्र सिलतरा, ये भी रायपुर में है। तो आप लोग को बेसिकली याद ये रखना है कि कौन सा औद्योगिक क्षेत्र कहाँ पर है। ठीक है, तीसरा औद्योगिक क्षेत्र है सिरगिट्टी, ये बिलासपुर में है। तो वृहद औद्योगिक क्षेत्र में तीन है, तीनों आपको याद रखना है, रायपुर, उरला और सिलतरा रायपुर और सिरगिट्टी बिलासपुर। ठीक, इसके बाद देखेंगे हम लोग मध्यम औद्योगिक क्षेत्र। तो मध्यम औद्योगिक क्षेत्र किसको बोला जाता है? जो 100 से 200 हेक्टेयर भूमि में विस्तृत है उसको मध्यम औद्योगिक क्षेत्र की श्रेणी में रखा जाता है। तो इसमें देखें पहले नंबर पर है औद्योगिक क्षेत्र बोरई, जो कहाँ पर है? दुर्ग में। दूसरा है औद्योगिक क्षेत्र सिलपहरी, ये बिलासपुर में। तीसरा है औद्योगिक क्षेत्र भनपुरी, ये है रायपुर में। और इंजीनियरिंग पार्क हथखोज, ये है भिलाई में। औद्योगिक क्षेत्र मेटल पार्क, ये है रायपुर में। तो ये मध्यम औद्योगिक क्षेत्र हैं। इसके बाद देखते हैं लघु औद्योगिक क्षेत्र। तो लघु औद्योगिक क्षेत्र 50 से 100 हेक्टेयर भूमि पर विस्तृत क्षेत्र को, औद्योगिक क्षेत्र को हम लोग लघु औद्योगिक क्षेत्र की श्रेणी में रखते हैं। तो इसमें देखेंगे पहले नंबर पर है महरूम कला, ये कहाँ पे है? जिला राजनांदगांव में। औद्योगिक क्षेत्र तिफरा, ये है बिलासपुर में। आईआईडीसी द्वारा जो विकसित किया जा रहा है औद्योगिक क्षेत्र बिरकोनी, ये है जिला महासमुंद में। और एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र, यही है आईआईडीसी, ये इसके द्वारा विकसित नयनपुर गिरवरगंज में।
इसके बाद देखते हैं फूड पार्क जो विकसित किया जा रहा है वो कहाँ पे है, तो ये है जिला धमतरी में। और आईआईडीसी द्वारा विकसित लखनपुरी जो ये जिला कांकेर में। तो ये है लघु औद्योगिक क्षेत्र जो हमने देखे हैं। इसके बाद देखते हैं सूक्ष्म औद्योगिक क्षेत्र। तो सूक्ष्म औद्योगिक क्षेत्र किसको बोला जाता है? शून्य से पचास हेक्टेयर भूमि पर विस्तृत क्षेत्र को सूक्ष्म औद्योगिक क्षेत्र की श्रेणी में रखा जाता है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं। तो औद्योगिक क्षेत्र रावाभाठा रायपुर, औद्योगिक क्षेत्र आमा सिवनी रायपुर, अंजनी पेंड्रा रोड, आईआईडीसी द्वारा जो विकसित किया जा रहा है हरिन छपरा वो जिला कबीरधाम, और औद्योगिक क्षेत्र तेंदुआ ये है रायपुर में। इसी में आगे देखें तो आईआईडीसी द्वारा विकसित टेकनार जो है जिला दंतेवाड़ा, कापन जो है जिला जांजगीर चांपा, औद्योगिक क्षेत्र बरतोरी तिल्दा जो है वो रायपुर में, औद्योगिक क्षेत्र गंगापुर खुर्द जो है वो भी जिला सरगुजा में, और इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर ग्राम तूता ये है नए रायपुर में। ठीक, इसके बाद देखते हैं औद्योगिक क्षेत्र मरहूम खुर्द जिला राजनांदगांव और औद्योगिक क्षेत्र औरेठी भाट भाटापारा। तो ये थे सूक्ष्म औद्योगिक क्षेत्र और वृहद औद्योगिक क्षेत्र जिसको हमने देखा है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखिए कि ये कहाँ पर स्थित है, यही मेन इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा, कितने इसकी राशि है और वो कितने हेक्टेयर पर है, बहुत कम ही पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आगे इसमें देखते हैं क्या है। तो ये परीक्षण प्रयोगशाला जो है भिलाई जिला दुर्ग में स्थापित की गई है परीक्षण प्रयोगशाला। और कौशल उन्नयन गतिविधियां देखते हैं हम लोग, तो इसमें पहले नंबर पर है apparel training and design centre. तो ये रायपुर भिलाई राजनांदगांव में apparel training and design centre स्थापित किए गए हैं। कहाँ कहाँ पर? रायपुर, भिलाई और राजनांदगांव में। ठीक है, उसके बाद देखते हैं central institute of plastic engineering and technology CIPET, इसी को सिपेट बोला जाता है। इसकी जो प्लास्टिक उद्योग में युवाओं को प्रशिक्षण देने हेतु सिपेट की स्थापना की गई है। अब देखते हैं विद्युत एवं आधारभूत संरचना। तो राज्य की स्वयं की विद्युत उत्पादन क्षमता नवंबर 2000 में कितनी थी? 1360 मेगावाट थी नवंबर 2000 में, जो बढ़कर नवंबर 2018 में कितनी हो गई है? तीन हज़ार चार सौ चौबीस दशमलव सात जीरो मेगावाट हो गई है। मतलब 18 वर्षों में जो है वृद्धि हुई है, एक सौ बावन प्रतिशत विद्युत उत्पादन की वृद्धि हुई है छत्तीसगढ़ में। ठीक, 2017-18 की स्थिति में अगर देखें तो राज्य के उन्नीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार ग्रामों में से उन्नीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस, मतलब उन्नीस हज़ार पाँच सौ।
सड़सठ में उन्नीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस गाँवों में 99.83 प्रतिशत गाँव जो है वो विद्युतीकृत हो चुके हैं 2017-18 की स्थिति में। इसकी कुछ योजनाएं भी हैं विद्युत से संबंधित। कृषि जीवन ज्योति योजना जो कब स्टार्ट हुई थी? 2 अक्टूबर 2009 को। इस योजना के अंतर्गत जो 3 एचपी तक के पंप हैं उनको 6000 जो है यूनिट बिजली फ्री दी जा रही थी प्रतिवर्ष। और उसी में देखें तो 3 एचपी से ज़्यादा अगर है तो 5 एचपी तक के पंपों को 7500 यूनिट बिजली प्रतिवर्ष की छूट दी जा रही थी। इसी योजना को 2013 में परिवर्तित करके 100 रुपये प्रति माह प्रति एचपी की दर से बिजली बिल का भुगतान करके विद्युत सप्लाई जो है कृषकों को दिया जा रहा है। मतलब प्रति एचपी एक एचपी के हिसाब से पंप में 100 रुपये प्रति माह बिजली बिल पटाने पर उनको पूरे उपयोग की जो है फ्री छूट दी जा रही है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबा दें और इसको जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं सभी में शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोगों को इसका लाभ मिल सके। और चैनल्स को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो वीडियो के नोटिफिकेशंस है वो डायरेक्ट आपके मोबाइल पे मिल सके। तो इसी तरह आप अपनी रुचि बनाए रखिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद।